cherish O S का एक लेटेस्ट अपडेट हमारे poco m two pro यानी miatoll device के लिए आ चुका है, जो कि miatoll code name चार पांच डिवाइसेस को सपोर्ट करता है, सभी पे ये रोम इंस्टॉल हो पाएगा। और ये एक ऑफिशियल अपडेट है और आज की इस वीडियो में मैं इसी के अपडेट के बारे में बात करने वाला हूँ कि क्या कुछ कस्टमाइजेशन, परफॉर्मेंस देखने को मिलता है, क्या इसे डेली लाइफ में यूज़ किया जा सकता है, बैटरी वगैरह अच्छा है या फिर नहीं, स्पेशली गेमिंग वगैरह कैसा होता है। लेकिन एक यहाँ पे आपको सबसे बड़ा एडवांटेज देखने को मिलता है anx camera का सपोर्ट। और मेरा मानना ये है कि भाई जिस रोम के अंदर anx camera का सपोर्ट आ जाए कस्टम में ना, उसे यूज करने का मज़ा ही कुछ अलग होता है। क्योंकि हमें जो कस्टम रोम में एक चीज़ की कमी खलती है वो है कैमरा, जो कि जी कैम वगैरह और बाकी चीज़ें डाल के हमें जो उसे ठीक करते हैं। लेकिन ए एन एक्स हो तो भाई मज़ा ही अलग होता है। तो यार वीडियो को पूरा लास्ट तक वॉच जरूर करिएगा और पसंद आता है तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब, क्योंकि यहाँ पे मैं वीडियो सिर्फ सिर्फ आप लोगों के प्यार एंड सपोर्ट के लिए ही लेके आता हूँ। और क्योंकि यहाँ पे मेरे एक रुपये की भी अर्निंग नहीं है तो मैं मेन टेक ऑफिस पे डाल सकता था, लेकिन मैं सोचा कि चलो एक डेडिकेटेड चैनल कर देते हैं ताकि उधर भी कुछ अलग टॉपिक मैं लेके आ सकूँ। तो आपके सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है भाई इस नए चैनल पर, तो प्लीज़ यार शेयर कर दिया करो। तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है एंड्रॉयड वर्जन, जो कि android twelve L है। अभी जितने भी अपडेट आ रहे हैं ना कस्टमर को, चाहे वो किसी भी डिवाइस के हो, वो एंड्रॉयड ट्वेल्व पॉइंट वन यानी ट्वेल्व एल के ऊपर है जो रन कर रहे हैं, जिसमें कुछ थर्टीन टाइप के फीचर्स भी ऐड किए गए हैं। और चेरिश का जो वर्जन है वो है थ्री पॉइंट फाइव पॉइंट फाइव, इसके पहले थ्री पॉइंट फाइव पॉइंट टू था I think, जिसका भी वीडियो मैंने दे दिया था। यहाँ पे मेंटेनर का आपको नाम देखने को मिल जाता है, एंड्रॉयड सिक्योरिटी पैच मार्च का है, Google Play system update twelve है और यहाँ पे कर्नल आपको देखने को मिलता है एलिमेंटल एक्स, लिनक्स इन्फोर्सिंग आपको देखने को मिलता है। और बिल्ड डेट जो है आपको यहाँ पे अप्रैल टू का देखने को मिलता है। थोड़ा सा डिले चल रहा है क्योंकि दो तीन कस्टमर और बाकी डिवाइसेज के भी अपडेट आ गए थे, तो सभी का चेक करना, रिव्यू करना थोड़ा सा टाइम चला जाता है, तो आगे पीछे हो गया है थोड़ा सा। यहाँ पे आप देख पाओगे कि आपको देखने को मिलता है प्रोफाइल, जो कि गेमिंग मोड में काम करता है, हेल्प करता है परफॉर्मेंस को बूस्ट करने का। तो क्या ये रियल में वर्किंग है या नहीं, मैं आगे आपको बता दूंगा। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे गेमिंग सेट कर रखा है मैंने गेम के ऊपर, और थ्रोटल के ऊपर भी मैंने गेमिंग डाल रखा है। तो किस तरीके से ये बूस्ट अप कर पाता है वो आगे आपको पता चलेगा। उसके बाद डेवलपर का ऑप्शन यहाँ पे पहले से ऑन रहता है, तो आपको ऑन करने की जरूरत नहीं है, आप जो भी मॉडिफाइड करना चाहते हो कर लेना। यहाँ पे अपडेटर मिलता है, जहाँ पे ओटी अपडेट वगैरह आपको पता चल जाएगी है या नहीं। यहाँ पे चेंज लॉग का भी साइन ऐड कर दिया गया और चेक अपडेट अगेन एक ऑप्शन आ गया है, तो थोड़ा सा मॉडिफाइड हुआ है हमारा अपडेटर। उसके बाद यहाँ पे जेस्चर्स में open camera, system nav bar, one handed, pocket mode, assistant वगैरह, डबल टैप टू चेक आपको मिल जाता है। तो काफ़ी अच्छा कस्टमाइजेशन यहाँ पे आपको जो देखने को मिलेगा और फुल स्क्रीन जेस्चर्स वगैरह भी यहाँ पे आपको दिखेगा। वहीं पे बैक आने पे आपको मिलता है यहाँ पे डिजिटल वेलबिंग, जो कि गूगल वेलबिंग हो चुका है, जो कि नाम यहाँ पे चेंज हुआ है, तो देखने में अच्छा लगा छोटा सा नाम। यहाँ पे अगर हम do not disturb के ऊपर आते हैं और शेड्यूल के ऊपर जाते हैं तो आप देखोगे कि यहाँ पे गेमिंग डैशबोर्ड दिया गया है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। तो गेम प्ले के टाइम में आप ए पी एस वगैरह चेकआउट कर पाओगे, जो कि सही मुझे लगा।
तो ये होना चाहिए हर एक रोम के अंदर, जो कि यहाँ पे हमें मिलता है। उसके बाद सेफ्टी इमरजेंसी एंड्रॉयड ट्वेल्व के सारे फीचर्स आपको देखने को मिल जाते हैं, प्राइवेसी इंडक्टर वगैरह। और लॉक स्क्रीन के अंदर आपको मिलता है यहाँ पे आपको पिन का फेस अनलॉक और यहाँ पे फिंगरप्रिंट सपोर्ट, जो कि हमारा अच्छे से काम कर रहा है, इसमें कोई दिक्कत नहीं आने वाला। और यहाँ पे ऐप्स लॉक भी दिया गया है जो कि काम करता है। और ऐप्स लॉक पे मैंने I think है जो बैटरी लेवल को डाल रखा है, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो यूज पिन और यहाँ पे फेस अनलॉक वगैरह डिटेक्ट करता है। तो ये चीज़ें मुझे यहाँ पे सही लगे कि भाई चलो यहाँ पे प्रोटेक्शन के रूप में आपको ऐप्स लॉक मिल जाता है, जो कि बहुत लोगों की डिमांड होती है। उसके बाद यहाँ पे आपको मिलता है साउंड एंड वाइब्रेट, जिसमें ज़्यादा कुछ तो चेंज नहीं किया गया है, लेकिन पर ऐप वॉल्यूम कंट्रोल आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। मीडिया है, यहाँ पे अडेप्टिव साउंड है, लाइव वगैरह का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। वॉल्यूम को लेफ्ट एंड राइट भी यहाँ पे आप कर सकते हो। उसके बाद बैटरी जितना भी मैंने यूज़ किया उसके हिसाब से मुझे बैटरी ओवरऑल काफ़ी सही देखने को मिला है, लेकिन थोड़ा और सही हो सकता था। और यहाँ पे बैटरी यूजेज में जो ग्राफ है ना एंड्रॉयड ट्वेल्व वाला ही दिखाई देता है, तो ये भी सही निकल के आता है। उसके बाद यहाँ पे आपको थीमिंग सपोर्ट फुल्ली वर्किंग देखने को मिलता है, इसमें कोई भी डाउट नहीं रहता। और हर एक आपको यहाँ पे वॉलपेपर मिलता है पिक्सल वाला, जो कि आप यूज कर पाओगे, बट आप चाहो तो अलग से यूज करो। कस्टमाइजेशन की बात करें तो भाई कस्टमाइजेशन में ज़्यादा कुछ ऐड नहीं किया गया, बस छोटी मोटी चीज़ों को इंप्रूव एंड फिक्स वगैरह किया गया है, क्योंकि यहाँ पे सब कुछ इन लोग के हिसाब से पहले वाला ही दिखाई देता है। और मैंने सब कुछ भी चेक कर रखा है, तो मैंने जो cherish os का पहले वाला वीडियो किया है ना, आप चेक कर लेना, सब कुछ सेटिंग यहाँ पे वही देखने को मिलेगा। तो गेम स्पेस में आपको दिखाया जाए कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिलता है, जिसमें कस्टमाइजेशन वगैरह है, जो कि आपको थोड़ा सा हेल्प कर देगा, डिस्टर्ब करने से बचाएगा गेमिंग के टाइम पे, ज़्यादा तो बूस्ट वगैरह नहीं करेगा। बाकी यहाँ पे कनेक्टिंग डिस्कनेक्टिंग का आपको फीचर्स मिल जाता है, फ्लैश लाइट वगैरह का और टॉर्च ऐप, म्यूजिक ट्रैकर वगैरह। पावर मेनू पे कई सारे ऑप्शंस को आप यहाँ पे एक्टिवेट वगैरह है तो कर सकते हो, जो कि अगर हम अपने पावर मेनू की बात करें तो यहाँ पे आपको देखने को मिलता है ब्लैक कलर का। I think पिछले वाले में ये वाइट था, मुझे पूरा ठीक से याद नहीं है, लेकिन कोई बात नहीं, यहाँ पे ब्लैक में आपको दिखाई देता है। और इसका एनिमेशन आप देख सकते हो कितना स्मूथली निकल के बाहर आता है और फिर से अंदर चला जाता है। तो ये जो एनिमेशन है ना एंड्रॉयड थर्टीन की ओर से जो लिया गया है, जो कि काफ़ी अच्छा खासा लगता है और सेम इफेक्ट आपको म्यूजिक प्लेयर के ऊपर भी देखने को मिलेगा। उसके बाद लॉक स्क्रीन में आपको डबल टैप टू स्लीप वगैरह देखने को मिलता है, मीडिया कवर्ट आर्ट मिल जाता है, एनिमेशन स्केल वगैरह आप यहाँ पे चेंज कर सकते हो। बटन के अंदर आपको यहाँ पे ऑन स्क्रीन नेबबार वगैरह का ऑप्शन मिलेगा, सिस्टम नेविगेशन जो कि एक्सेस कर पाओगे। और ये है हमारा थीमिंग जो कि मुझे रियल में पसंद आता है। यहाँ पे आप डार्क मोड ऑन कर पाओगे, यहाँ पे आपको फॉन्ट्स का प्रीव्यू मिलता है जो कि देखने में काफ़ी अच्छा लगता है। तो जो फॉन्ट चाहिए वो आप सिलेक्ट कर लो, कई सारे फॉन्ट है और मुझे कई सारे फॉन्ट यहाँ पे अच्छे भी लगे हैं। आपका इनमें से फेवरेट फॉन्ट क्या है नाम जरूर बताना कमेंट बॉक्स के अंदर। यहाँ पे आइकन आपको देखने को मिल जाते हैं, कुछ आइकन्स दिए गए हैं, पैक वगैरह दिए गए, आइकन सेव भी काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे कलेक्शन है। उसके बाद यहाँ पे सिग्नल का ऑप्शन आपको मिल जाता है और यहाँ पे वो वाईफाई वगैरह यानी वाईफाई साइन भी आपको मिलता है, जो कि आप चेंज कर पाओगे और मैंने यहाँ पे चेंज कर भी रखा है। उसके बाद यहाँ पे आपको मिलता है सेटिंग जो कि है स्टेटस बार का, जहाँ पे डबल टैप, ट्रैफिक, क्लॉक और फोर जी वोल्टी के कई सारे कस्टमाइजेशन आपको यहाँ पे मिल जाते हैं, जो कि आइकन जो चाहिए वो आप यूज कर सकते हो। कंबाइंड नेटवर्क वगैरह का ऑप्शन मिल जाएगा और यहाँ पे स्मॉल मोबाइल टाइप आइकन वगैरह भी आपको मिलता है। और यहाँ पे आपका जियो कॉल वगैरह वर्किंग है। और यहाँ पे बाकी अदर चीज़ों की बात करें जैसे कि हमारा anx camera, तो भाई ये फिलहाल काम कर रहा है, मैंने फोर्टी एट वगैरह भी ट्राई किया है, अच्छे से वर्किंग है। अगर आपका miatoll का सिक्सटी फोर सपोर्ट करता है डिवाइस तो वहाँ पे सिक्सटी फोर देखने को मिलेगा। और ये है इसका चेंज लॉग जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो, जिसमें सिक्योरिटी पैच अपडेट किया गया है, सोर्स अपडेट कर दिया गया है। यहाँ पे डायलर को है जो ऑक्टावी के साथ रिप्लेस किया गया, क्योंकि पहले जो हमें डायलर मिलता था ना वो गूगल का था जिसमें कॉल रिकॉर्डिंग नहीं था, बट ऑक्टावी में आपको कॉल रिकॉर्डिंग मिलता है विदाउट अनाउंसमेंट वाला, जो कि काफ़ी अच्छा लगा मुझे। और कर्नल वगैरह पर स्ट्रीम किया गया है, लग लैग वगैरह को फिक्स किया गया है। तो ये छोटे मोटे चेंज किए गए, लेकिन काफ़ी इंपॉर्टेंट चेंज यहाँ पे किए गए हैं। बाकी यहाँ पे आप देख पाओगे जब भी मैं लॉन्ग प्रेस करूँगा ना तो एंड्रॉयड थर्टीन का जो प्रीव्यू मैंने आपको प्रोवाइड किया था वीडियो, उसी के तरीके से यहाँ पे थीमिंग दिखाई देता है, जिस पर टैप करके आप वॉलपेपर चेंज कर सकते हो। और यहाँ पे चेंज करने का जो एनिमेशन है ना वो मुझे काफ़ी अच्छा लगा है, जो कि आप देख रहे हो फिलहाल यहाँ पे टाइम लगा रहा है। तो आप देख सकते हो किस तरीके से यहाँ पे चेंज होता है। तो ये जो वॉलपेपर दिखाई दे रही है बाय डिफॉल्ट आता है इसके साथ, बट मैंने यहाँ पे चेंज कर रखा है। और बाकी विजेट्स वगैरह और होम सेटिंग वगैरह देखने को मिलेगा, जो कि हमारा पिक्सल लॉन्चर के साथ ही दिखाई देता है। अब आते हैं थोड़ा स्कोर रिजल्ट के ऊपर कि क्या कुछ हमें देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे हम स्टार्ट करते हैं स्टार्टअप से। तो ये है हमारा अन टू टू रिजल्ट जो कि टू फोर गया है, जो कि काफ़ी सही मैं कहूँगा। हीटिंग बहुत कम है, बैटरी ड्रॉप भी काफ़ी कम यहाँ पे है जो रिकॉर्ड हुआ है। अनदर आते हैं तो ये है हमारा सिंगल और मल्टी कोर गीकबेंच का रिजल्ट, जो कि ये भी काफ़ी अच्छा खासा मुझे देखने को मिला, कोई दिक्कत नहीं है इसके अंदर। और स्टैंड बाई बैटरी ड्रॉप जो कि सिम कार्ड डला हुआ था, आप देख सकते हो सिम कार्ड ऊपर लगा हुआ है। सेवेंटी सेवन पे मैंने लेफ्ट किया था, जब मैं मॉर्निंग में चेक करता हूँ ना तो आ जाता है सेवेंटी वन, यानी फुल नाइट में सिक्स परसेंट है। और इसके पहले मैंने दो रोम का रिव्यू किया, उनसे भी मुझे करीब एट परसेंट के आसपास का बैटरी ड्रॉप देखने को मिला था, जबकि यहाँ पे सिक्स है और सिम कार्ड वगैरह डला हुआ है। तो काफ़ी मैं सही कहूँगा अभी फ़िलहाल के हिसाब से, अगर पिछले वाले रोम को कंपेयर करें तो। लेकिन ऐसे अगर कहें तो बैटरी और थोड़ा सा कम ड्रेन होना चाहिए स्टैंड बाई में तो बेटर होता है, जैसे कि दो तीन परसेंट, बट ये भी काम चल जाएगा। अनदर है हमारा यहाँ पे सी पी यू थ्रोटल, जो कि यहाँ पे मुझे थोड़ा सा ख़राब लगा, क्योंकि आप देख सकते हो मिनिमम स्कोर काफ़ी डाउन है तो थ्रोटल देखने को मिल जाता है। अनदर फिर यहाँ पे मैंने जो चेक किया है वो है इसका प्रोफाइल यूज करते हुए गेमिंग मोड जो कि है। तो भाई यहाँ पे ज़्यादा इंप्रूवमेंट देखने को नहीं मिला, लेकिन हाँ काम कर रहा है। आप देख सकते हो किस तरीके से थोड़ा सा बेटर हो चुका है। मिनिमम जो काफ़ी ज़्यादा डाउन था थोड़ा ऊपर गया है और फाइनल जो है नाइन्टी वन का रिजल्ट आता है। तो ये चीज़ें यहाँ पे सही देखने को मिलती है, बट थोड़ा और बेटर रहता ना, जैसे कि नाइन्टी नाइन, नाइन्टी एट या नो सी पी यू, तो उसके जगह पे काफ़ी अच्छा रहता है, बट ये भी मैं कहूँगा कि ठीक दिखाई देता है। यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है हमारा जो फ़ोन ऐप है ये बाय डिफ़ॉल्ट सेट नहीं रहता, तो जो यहाँ पे डायलर दिया गया ना ऑक्टावी का, इस पर आपको लॉन्ग प्रेस करना है, ऐप इन्फो पे जाना है, यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा फ़ोन ऐप, इसे आप बाय डिफ़ॉल्ट सेलेक्ट कर लेना। ये पहले से नहीं रहेगा तो आप रोम को फ्लैश कर लिए, घर से कॉल आ रहा है, पेरेंट्स का कॉल आ रहा है और आपने रिसीव नहीं किया क्योंकि आपको दिखाई नहीं देगा कॉल, सिर्फ आवाज़ सुनाई देगी। तो भाई घर पे जाते ही आपकी स्वागत होगी बहुत बढ़िया से चप्पलों से, तो बच के रहना, ये सेट कर लेना, अदरवाइज फिर तैयार रहना चप्पल खाने को लिए। तो ये चीज़ें यहाँ पे आपको थोड़ी सी देखनी पड़ेगी, क्योंकि यहाँ पे डायलर रिप्लेस किया गया तो मैं भी मेंटेनर भूल गए हैं इसे बाय डिफॉल्ट सेट करना, तो आपको करना पड़ेगा, अदरवाइज चप्पल फ्री में आपको गिफ्ट में मिलने वाली है। और यहाँ पे मैंने जियो का वीडियो कॉल ट्राई किया तो ये डिस्कनेक्ट हो जा रहा है, जैसे कि आप देख पा रहे हो। तो यहाँ पे थोड़ा सा इशू लगा वीडियो कॉल का, जो कि इन फ्यूचर शायद हो जाएगा। यहाँ पे आपका जो डिवाइस है ये सर्टिफाइड मिलता है, सेफ्टी नेट पास मिलेगा, तो नो इशू इस रिगार्डिंग, आप मज़े से यूज कर पाओगे, आपको बैंकिंग ऐप में कोई दिक्कत नहीं आने वाला। बाकी यहाँ पे मैंने कैमरा वगैरह चेक किया है, अच्छे से काम कर रहा है, कोई इशू नहीं आता। और यहाँ पे जो फोटो स्टोरेज है ना वो पिक्सल वाला मिलता है, यानी अनलिमिटेड फोटोज वगैरह आप लोड कर पाओगे, जैसा कि आप देख पा रहे हो यहाँ पे अनलिमिटेड लिखा हुआ है, तो इसमें आपको जो दिक्कत नहीं आने वाला। ओवरऑल मैंने सारी चीज़ें यहाँ पे बता दी है इस रोम के अपडेट के बारे में। और अगर गेमिंग की बात करें ना तो यार गेमिंग में आपको नाइन्टी एफ पी एस नहीं मिलता, अगर ये होता ना तो यार जस्ट वाओ वाली फीलिंग आती। तो आपको यहाँ पे नॉर्मल सा ही जो सेटिंग देखने को मिलता है, जिस पे आपका गेमिंग ओवरऑल काफ़ी अच्छा खासा होने वाला है, ज़्यादा ख़राब नहीं होगा और ना ही ज़्यादा है जो अच्छा होगा, क्योंकि नाइन्टी एफ पी एस रहता है तो उसमें और ज़्यादा अलग सा लेवल का मज़ा आता है, तो वो मज़ा नहीं मिलेगा, लेकिन हाँ ख़राब नहीं रहेगा, आप गेमिंग कर पाओगे। और भाई ओवरऑल रोम मुझे काफ़ी अच्छा लगा और मैं इसे रिकमेंडेड कर सकता हूँ आंख बंद करके, क्योंकि यहाँ पे बैटरी ड्रॉप कम है, anx camera का सपोर्ट है, अच्छा खासा कस्टमाइजेशन भी है, प्रोफाइल भी दिया गया है गेमिंग बूस्ट करने के लिए। और यहाँ पे भाई ऑक्टावी यानी सबसे बड़ा आपको डायलर मिलता है कॉल रिकॉर्डिंग के सपोर्ट के साथ, जो कि आपके बल्ले बल्ले करवाने वाला है। तो आपका क्या ख्याल है इस अपडेट के बारे में, कमेंट जरूर करना। और इंस्टॉलेशन गाइड आपको मेरे प्लेलिस्ट में या फिर आई बटन या डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ पे आप चेक जरूर कर लेना। सो बस टाटा और बाय बाय। सब्सक्राइब कर देना भाई, बताया ना नया चैनल है, आपकी सपोर्ट की ज़रूरत है, तो यार सब्सक्राइब करोगे तो अच्छा लगेगा, नहीं तो यार बहुत दुख होगा।